गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप? विश्वास है आप अच्छे होंगे आप। और मैं रोज़ कहता हूं आपसे कि विश्वास है आप अच्छे होंगे, क्योंकि मैं विश्वास करता हूं कि परिस्थितियां चाहे कैसी भी हों, आप हर हाल में उनमें एडजस्ट करने के, एकोमोडेट करने के काबिल हैं आप। क्योंकि वही इंसान अच्छा होता है जो किसी भी परिस्थिति में अपने आप को एडजस्ट कर लेता है, अडेप्ट कर लेता है, ढाल लेता है बच्चों, ठीक है। वो लोग नहीं अच्छे होते हैं जो हमेशा शिकायत करने के आदी होते हैं। अच्छे वो होते हैं जो हर परिस्थिति में अपने को कूल एंड काम रखते हैं, मीन्स शांत रखते हैं और सही समय का इंतज़ार करते हैं और परिश्रम करते हैं, ठीक है। इसलिए मैं कहता हूं विश्वास है आप अच्छे होंगे, ठीक है बच्चों। एक और चीज़ कहना था कि आप सामने देख रहे होंगे कुछ अलग लिख के आ रहा है, क्योंकि वो नहीं है जैसा आप सोच रहे होंगे। यानी ये मैं एक चीज़ अब बेहतर करने जा रहा हूं, क्योंकि अब मेरा टारगेट क्या है, आपको कंपटीशंस की तरफ ले जाना। यानी वो बच्चे जो आगे सीएचएसएल या सीजीएल जिन भी EXAMS में अपीयर होने वाले हों, उनके लिए मैं एक प्रकार का मीडियम बन जाऊं कि पर डे आपको मैं एक प्रैक्टिस सेट के रूप में एमबी पब्लिकेशन की किताब के जो क्वेश्चंस हैं, अर्थात जो एक तरह से आपके प्रीवियस ईयर्स के जो पेपर्स हैं, वो मैं आपको कुछ न कुछ सॉल्व कराता जाऊं। लेकिन यहां पर नहीं बच्चों, यहां पे मैं क्वेश्चंस आपको दिखा दूंगा कि ये ये क्वेश्चंस हैं, इसके लिए मैं अलग से, अ, पूरा वीडियो बना दूंगा, ताकि वो बच्चे जो ऐसा नहीं करना चाहते उनके लिए ये EDITORIAL की क्लास बर्डनसम ना हो, उनके लिए EDITORIAL और Word-power वगैरह स्ट्रक्चर वगैरह सारे चलते रहें। और जो बच्चे जिनको लगता है कि नहीं वो प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तैयारी करना चाहते हैं कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो दूसरी वीडियो में भी क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं कि हाँ ये एक क्वेश्चंस आपको तैयार करने हैं। और ये सब मैं प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स हैं जो मैं एमबी पब्लिकेशंस ले रहा हूँ। और बहुत सारे बच्चे इलाहाबाद के स्पेशली मेरे से कहते रहते हैं सर एमबी बुक सॉल्व करा दीजिए। ये एक स्टेप मैं लेने जा रहा हूँ धीरे धीरे। आप पिछले भी मैंने कराए हैं, जो बच्चे करना चाहते हो एमबी पब्लिकेशन के नाम से मेरा पूरा सेगमेंट है, playlist में वहां देखिएगा, वहां भी आप मिल जाएगा सुपर जो 60 के वो प्रैक्टिस सेट्स हैं। और यहां भी मैं अब आगे आज से ही आपका शुरू हो जाएगा, ये मैं आपको दिखा रहा हूं क्या-क्या चीजें इसमें अभी मैं आपको तैयार कराने जा रहा हूं, ठीक है। देखें ये कॉमन एरर्स हैं जो मैं आपको अगली वीडियो मिल जाएगा आपको। ये सेंटेंस फिलर्स आपके हैं और ये वही है आपका, ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चंस हैं जितने भी सेट्स में दिए गए थे ये आपके सारे। और ये उस सेट में जितने भी वर्ड्स थे, जितने भी सिनोनिम्स में, एंटोनिम्स में, वन वर्ड्स में, स्पेलिंग एरर में जितने भी थे, सब मैंने एक साथ कर दिया, ठीक है। और इन पर हम आप डिस्कशन करेंगे कि हाँ ये वर्ड कैसे बना है, किस तरीके से हम इनका यूज करते हैं और इनके सिनोनिम्स एंटोनिम्स वगैरह कैसे हमको तैयार करने, लेकिन वो अगली वीडियो में बच्चों होगा, ठीक है। तो तैयार रहिएगा जो भी बच्चे चाहते हो आगे सीएचएसएल, सीजीएल या किसी भी लेवल पे जिसमें इंग्लिश से बच्चों तैयारी करना चाहते हो, वो इस सेक्शन के लिए तैयार रहें कि अब ये मैं आपके लिए कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से कार्य करने जा रहा हूं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, ये आज का सेगमेंट है मेरा। ऊपर जरूर पढ़िएगा। शुरुआत करने के लिए महान होना जरूरी नहीं है, बड़ा होना जरूरी नहीं है, लेकिन बड़ा बनने के लिए, महान बनने के लिए शुरुआत करना जरूरी है। ठीक है, तैयार रहेगा बच्चों हर एक चीज के लिए। कोट आज का हमारा है, what we learn with pleasure. ध्यान से देखिएगा बच्चों, what we learn with pleasure, जो हम खुशी खुशी सीखते हैं, तैयार करते हैं, वी नेवर फॉरगेट, उस चीज को हम कभी नहीं भूलते हैं। किस चीज को? जिस चीज को सीखने में हमने मन लगाया होता है, अपनी खुशी से उन चीजों को पाया होता है, वो चीजें दिमाग में बनी रहती हैं। और जिन चीजों को हम जबरदस्ती मजबूरी में सीख रहे होते हैं, वो चीजें दिमाग से खिसक करके क्या हो जाती हैं, बाहर निकल जाती हैं। इसलिए मजबूरी में कोई कार्य न करें, हमेशा खुशी-खुशी सीखने की कोशिश करें। जिन बच्चों को शिकायत होगी सर कहीं वीडियो मेरी जो लैग कर जाती है बच्चों, जल्दी ही मैं कोशिश कर रहा हूं, बहुत सारे मैं हाथ पैर मार रहा हूं, means I am trying to move heaven and earth, यानी मैं जमीन आसमान एक कर रहा हूं सब कुछ करने के लिए कि मैं इन सब चीज़ों से बेहतर हूं, हर कोशिश मैं कर रहा हूं। तो जल्दी ही इन चीज़ों से आपको निजात दे दूंगा ताकि चीज़ें आप झेले ना, मीन्स वीडियोज़ वगैरह मेरी लैग ना करें। ठीक है बच्चों, आगे बेहतर ही मिलना है आपको, शायद तीन चार पाँच दिन जो भी लगे, कुछ बच्चों के सहयोग से मैं ऐसा करने में सफल हो जाऊंगा। ये सिनोनिम्स टेस्ट हैं आपके। यहां भी एक और अच्छी चीज आपको मिलेगी जो आगे भी देखेंगे, लेकिन पहले देख लें, कल आपने पढ़ा था स्टैंड ऑफ, तैयार हो गया बच्चों स्टैंड ऑफ। कुछ सिनोनिम्स आपको याद हो गए होंगे शायद, ये डेडलॉक याद हो गया होगा आपको, इम्पास याद हो गया होगा, ये आपको मैंने नहीं दिया था, बॉटलनेक याद हो गया होगा, हर्डल याद हो गया होगा, और स्टैंड ऑफ तो है ही। एक और शब्द अगर आपको याद हो, स्टैंड स्टिल, ये सारे क्या हैं, बाधाएं, रुकावटें, अवरोध हो। ठीक है, तो स्टैंड ऑफ का सिनोनिम क्या हो जाएगा, डेडलॉक हो जाएगा, हो जाएगा। ब्रेक डाउन समझते होंगे, कई चीजें होती हैं, गिरकर कोई चीज टूट जाती है तो भी ब्रेक डाउन होता है, कोई इमोशनली बहुत फूट फूट के रोने लगता है वो भी ब्रेक डाउन होता है आपका। ठीक है, रिजॉल्व याद हो गया आपको, किसी समस्या का समाधान निकाल लेना या दृढ़ संकल्प लेना, ये भी होता है। रीट्रेट याद हो गया बच्चों, किसी चीज को दोहराना, फिर से कहना। आप ध्यान देखेंगे ना, ज्यादातर वर्ड्स हम ऐसे ही यूज कर रहे हैं ऑप्शंस में ताकि आपके सारे वर्ड्स क्या होते रहें, रिवाइज होते रहें, तैयार होते रहें। इंडक्ट याद है आपको, भर्ती करना, रिक्रूट करना अगर आपको याद हो तो क्या हो जाएगा यहां पे आपका, देखें रिक्रूट।
मैंड मैन से बना है, VERB बना दिया गया, मीन्स कहीं पर ज्यादा लोगों को उतारना, भेजना, मीन्स यहां सैनिकों के रूप में यूज किया गया था। पुट आउट मैंने बताया था, पुट आउट का मतलब होता है बुझाना, एक्सटिंग्विश करना। और एस्केलेट आपको याद हो गया होगा, किसी स्थिति की तीव्रता को बढ़ा देना, यानी कोई कहीं मान लीजिए दो लोग लड़ रहे हैं, उनकी लड़ाई को हम एस्केलेट कर दे रहे हैं, यानी उसे और तेज कर दे रहे हैं। वैकेट याद है, नॉर्मल वर्ड है वैकेट, एम्प्टी से अगर आप याद कर लें तो याद हो जाएगा आपको, या इवैक्यूएट अगर आपको याद हो वो भी याद रहेगा। तो वैकेट खाली करना, किसी चीज को या किसी स्थान को खाली करना, तो क्या हो जाएगा बच्चों, यहां वर्ड दिखेगा आपको इवैक्यूएट मीन्स खाली करना, स्पेशली किसी विशेष परिस्थिति में जब कोई स्थान खाली कराया जाता है तो इवैक्यूएट कराया जाता है। पुल बैक पीछे हटा देना। शॉर्ट याद होगा, सीक की थर्ड फॉर्म है, चाहत रखना, इच्छा रखना। और नाइव मैंने आपको पढ़ाया था, नाइव मीन्स जो बिल्कुल मीक हो, यानी बिल्कुल सिंपल हो, सीधा साधा, ऑनेस्टी से भरा होता है, वो नाइव होता है, ठीक है। डिप्लोमेट याद होगा, डिप्लोमेसी से बना है। डिप्लोमेसी क्या होती है? एक देश की जो कूटनीति होती है वो डिप्लोमेसी होती है। उस डिप्लोमेसी पर जो कार्य करता है वो कौन होता है? डिप्लोमेट होता है, कूटनीतिज्ञ होता है, ठीक है। तो कूटनीतिज्ञ क्या हो जाएगा इसमें आपका? एम्बेसडर। ये थोड़ा सा अलग है बच्चों, एम्बेसडर एक राजदूत होता है जो थोड़ा सा डिफरेंट होता है। डिप्लोमेट को शुद्ध रूप में आप ये कह सकते हैं प्लेनिपोटेंशियरी। क्या होता है ये? ये एक डिप्लोमेट होता है, ठीक है। एमिस्ट्री भी अगर आपको याद होगा, ये E M I double S R Y, emissary means भी एक तरह से डिप्लोमेट होता है, ये भी वर्ड याद होगा आपको शायद। एन वाई, तीनों वर्ड्स ये यूज कर सकते हैं आप। तो डिप्लोमेट का एम्बेसडर हो जाएगा। एग्जसरबेट याद है आपको, किसी चीज को और खराब कर देना, उससे कहीं न कहीं क्या कर देना, बंगल कर देना या फिर एग्रवेट कर देना, मीन्स बिगाड़ देना। प्लेजर जिंदगी में आपको मिले, मीन्स खुशी, आनंद। बॉम्बर्ड दो अर्थों में, गोलाबारी करने के आर, आर, मतलब अर्थ में भी यूज कर सकते हैं, और अगर आप प्रश्नों वगैरह की निंदा वगैरह की बौछार करते हैं तो भी आप बॉम्बर्ड करते हैं आप। मनीवर स्पेलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट वर्ड है, याद है मनीवर। कोई ट्रिक, कोई डिसेप्शन आपकी, मीन्स कोई चाल या युद्ध चालन या युद्ध अभ्यास जो होता है वो मनीवर होता है। किसी, जैसे मान लीजिए किसी ने आप, आप पर वार किया और आप झुक करके बच गए, तो ये आप कैसे बचे? अपनी मनीवर से, अपने कौशल से बचे, ये भी मनीवर होता है आपका, ठीक है। तो मनीवर क्या हो जाएगा यहां पे आपका, ये हो जाएगा ऑपरेशन हो जाएगा, यही यहां पे मैच कर रहा है।
एक्सॉर्बिटेंट याद हो गया आपको बच्चों, एक्सॉर्बिटेंट जरूरत से ज्यादा, अत्यधिक। कॉकस याद हो गया, एक गुट बैठक जो होती है वो गुट की बैठक, किसी विरोधी समूह की बैठक, वो कॉकस होती है। फ्लाक याद हो गया आपको, फ्लाक वो जो तोपखाना वगैरह का गोलाबारी संबंधित होता है वो भी यूज कर लें। और अगर आप किसी के क्रिटिसाइज कर रहे हैं, किसी को सीवियरली क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, तो भी वो फ्लाक होता है। स्कर्मिश याद है आपको, झड़प, झगड़ा, जो हल्की फुल्की नोक झोंक होती है, झड़प होती है, वो स्कर्मिश होती है। तो वो ऑप्टिमिस्ट नहीं होगा ना, ऑप्टिमिस्ट जो ब्राइट साइड की तरफ देखता हो, मीन्स आशावादी हो। और क्लिक्ड नहीं होगा, ये डी हटा दें, बल्कि क्लिक नहीं होगा, क्लिक एक गुट होता है, मीन्स कोई गुट जो बैठ, वो होता है, समूह कह सकते हैं, वो क्लिक होता है। कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा इस कर्म इसका, कॉन्फ्लिक्ट मीन्स कलह, झगड़ा, झड़प, ये हो जाएगा। क्वार्टिज याद है आपको, याद है क्वार्टिज मीन्स ऐसे लोग जो किराए के रूप में प्रशंसा का कार्य करते हैं, वो कौन होते हैं? क्वार्टिज होते हैं, ठीक है। ये देखिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आ गया आपका, ठीक है। अ ग्रुप ऑफ वर्शिपर्स, क्या रश होगा, गैदरिंग होगा, क्राउड होगा या कांग्रेगेशन होगा? रश क्या होता है? भागती हुई, आगे बढ़ती हुई भीड़ होती है। गैदरिंग क्या है? जो कहीं पर भी इकट्ठी कुछ लोग हैं, छोटी मोटी भीड़ को हम गैदरिंग कहते हैं। क्राउड क्या है? जो बिना मकसद या बहुत बड़ी भीड़ होती है। और वर्शिपर्स की जो भीड़ होती है, प्रार्थना या पूजा करने वालों की भीड़ को, उसको हम क्या कहते हैं? कांग्रेगेशन। इसे क्या कहते हैं हिंदी में आप याद है? समागम या मंडली। दिस इज कांग्रेगेशन, ठीक है। तो अ ग्रुप ऑफ वर्शिपर्स का क्या हो जाएगा? Congregation. A small fleet of ships or boats, a small fleet of ships or boats, यानी जो पानी की जहाजें हैं या नावें हैं, इनका एक छोटा जो बेड़ा है वो क्या है? इनका बेड़ा क्या कुलाक होगा, क्या क्लिक होगा गुट के रूप में, क्या क्वार्टीज होगा या फ्लोटिला होगा? क्या होगा? Flotilla. A small fleet of ships or boats, flotilla. ये सारे वर्ड्स बच्चों आपने पढ़ा था, क्लाक, क्लिक, कॉर्टीज। A family of young animals, जो बच्चे होते हैं ना, उनकी फैमिली को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? ब्रूड। ये होता है ना ब्रूड। ब्रूड मीन्स बच्चे, यंग वंस जो होते हैं वो ब्रूड होते हैं। फ्लीट क्या है? अभी आपने पढ़ा, फ्लीट बेड़ा को कहते हैं। जहाजों के जो बेड़े होते हैं उन्हें फ्लीट कहते हैं। हर्ड क्या है? जो जानवरों का झुंड होता है उसे हर्ड कहते हैं। फ्लाक क्या होता है? अ फ्लाक ऑफ एलिफेंट्स भी हो सकता है, अ फ्लाक ऑफ शीप भी हो सकता है, ठीक है, अ फ्लाक ऑफ बर्ड्स भी हो सकता है। तो a family of young animals brood हो जाएगा।
ये देखिए जोड़ा आज हमने इडियम्स एंड फ्रेजेस, अच्छा सेक्शन है। Come off with flying colours, come off with flying colours की मीनिंग क्या होती है बच्चों, याद है किसी बच्चे को? Come off with flying colours क्या होता है? Come off with flying colours बहुत अधिक सफल हो जाना। क्या हो जाना? बहुत अधिक सफल हो जाना, means be highly successful. This is come off with flying colours. क्या हो जाएगा come off with flying colours का? Be highly successful. Rank and file कितने बच्चों को याद है? रैंक एंड फाइल इडियम, इसकी मीनिंग क्या होती है? Rank and file, high ranked people होगा, ऑर्डिनरी पीपल होगा, लो पीपल होगा, या फाइल्स दैट आर रैंक्ड ये होगा। कौन सा होगा? रैंक एंड फाइल। जैसे in the village rank and file were in low position. Rank and file means ordinary people. क्या होता है बच्चों? लो पीपल नहीं, ऑर्डिनरी पीपल, जो साधारण लोग होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? रैंक एंड फाइल कहते हैं। ठीक है। Keep one at bay, keep one at bay कितने बच्चों को याद है? सोचें। Keep one at bay, bay खाड़ी को कहते हैं। कीप वन एट बे, अपने दुश्मन को दूर रखना, अर्थात उससे दूरी बना के रखना। तो keep one at a distance पहला ही हो जाएगा आपका। Keep one at a distance यानी दूरी बना के रखना, दुश्मन को दूर रखना। If you are keeping your enemies at bay, it means you are keeping them at a distance. Okay, तो तीन इडियम्स जाना बच्चों आपने। Come off with flying colours क्या हो जाएगा? बहुत अधिक सफल होना। Rank and file ordinary people, and keep one at bay या keep your enemies at bay means keep them at a distance, दूर रखना, उनसे दूर ही रखना। ओके, ये देखिए क्रम आपका चल रहा है अभी भी। रूट ऑफ प्रीफिक्सेस, कहीं भी अगर inter I N T E R में कोई अन्य रूट वर्ड जुड़ा हुआ है, मीन्स मूल वर्ड जुड़ा हुआ है, तो उसका मतलब क्या होता है इंटर का? बिटवीन या एमंग। जैसे इंटरसीड, आप जानते होंगे मध्यस्थता करना, बीच बचाव करना। इंटरप्ट, किसी को बाधा डालना, मीन्स दखल देना। दोनों में देखिए क्या है, इंटर, और दोनों में ही बीच में आप क्या करते हैं, दखल देते हैं, इंटरप्ट करते हैं या इंटरशेड करते हैं। कहीं भी अगर ओवर शुरू में किसी मूल शब्द के शुरू में जुड़ा हुआ है ओवर, तो ओवर मीन्स टू मच, मीन्स जरूरत से ज्यादा। कोई चीज अगर ओवर हीटेड है तो जरूरत से ज्यादा गर्म है। ओवर ईट कोई कर रहा है तो जरूरत से ज्यादा भोजन कर रहा है। कोई ओवर ड्रिंक कर रहा है तो जरूरत से ज्यादा शराब पी रहा है। तो कहीं भी अगर ओवर किसी चीज से जुड़ा हुआ है मीन्स जरूरत से ज्यादा होता है।
प्री अगर किसी शब्द के पहले है तो उसका मतलब क्या हो जाता है? बिफोर। क्या होता है? बिफोर, पहले। जैसे प्री व्यू यानी कोई चीज प्रकाशित हो उससे पहले ही आप उसे देख लें। प्रीकॉशन यानी पहले ही आप सावधानी बरत लें, प्रीकॉशन ले लें। प्री लोड, पहले उसे क्या कर लें आप? लोड कर लें। ये प्री है, प्री मीन्स पहले, बिफोर। सब कहीं भी लगा है, सब मीन्स अधीन, किसी चीज से नीचे जो होता है वो सब होता है। जैसे सब इंस्पेक्टर यानी जो इंस्पेक्टर से नीचे है वो क्या है? सब इंस्पेक्टर है। सब वे, जो नीचे का यानी अंडरग्राउंड के एक तरफ रास्ता होता है वो क्या होता है? सब वे होता है या उपमार्ग आप इसको कह सकते हैं। और कहीं भी अगर सेमी लगा है, सेमी मीन्स आधा यानी जो पूरा न हो वो क्या है? सेमी है। जैसे सेमी फाइनल यानी अभी ये फाइनल नहीं है, उसका आधा है। सेमी डार्कनेस यानी पूरा अंधकार नहीं है, कुछ अंधकार है, ये आपका सेमी है। तो हमने पांच रूट्स या प्रीफिक्सेस पढ़े। कहीं भी इंटर लगा है इसका मतलब बीच में, बिटवीन या एमंग के सेंस में। कहीं भी ओवर लगा है मीन्स जरूरत से ज्यादा। कहीं भी प्री लगा है किसी शब्द के पहले मीन्स पहले, पूर्व। सब लगा है मीन्स उससे कम, उससे नीचे, उसके अधीन। कहीं सेमी लगा है मीन्स आधा या जो पूरा न हो वो सेमी होता है। ठीक है, इसके पहले के भी रूट्स मैंने पढ़ाए हैं, वो भी देख लीजिएगा, जो इसके पहले और इसके पहले, यानी एक तरह से आप मान सकते हैं 36 और 37, 36 और 37 में जो मैंने पढ़ाए हैं रूट्स और प्रीफिक्सेस वो देख लीजिएगा। ये मैंने दिया आपको एक क्वेश्चन करके, do you know about the role of a suffix, जो आप पढ़ चुके हैं बच्चों। तो क्या आप जानते हैं सफिक्स का कार्य क्या है, उसकी भूमिका क्या होती है? एक सफिक्स जो होता है वो क्या-क्या कर सकता है, कितने बच्चों को याद है? जो बच्चे मेरे से पढ़े होंगे उन्हें तो कुछ थोड़ा बहुत याद ही होगा कि एक सफिक्स जो होता है वो क्या-क्या बना सकता है। एक NOUN का निर्माण कर सकता है, एक सफिक्स एक ADJECTIVE का निर्माण कर सकता है। आप कहेंगे अरे सर ये तो सब पढ़े हैं, लेकिन देखिए ना आगे आप, एक सफिक्स जो है एक VERB की पहचान दे सकता है, एक सफिक्स एक एडवर्ब की पहचान दे सकता है, और एक सफिक्स एक टेंस की पहचान दे सकता है, एक सफिक्स एक डिग्री की पहचान दे सकता है, एक सफिक्स एक नंबर की पहचान दे सकता है, एक सफिक्स एक केस की पहचान दे सकता है, और एक सफिक्स एक जेंडर की पहचान दे सकता है। बच्चों, कुछ बच्चे पहली बार ही जानेंगे।
कि एक सफिक्स ही होता है जो एक NOUN की पहचान होता है नॉर्मली, एक ADJECTIVE की, एक VERB की या एडवर्ब की पहचान होता है। लेकिन एक सफिक्स ही होता है जो टेंस बदलाव को दिखाता है, डिग्री बदलाव को दिखाता है, नंबर के बदलाव को दिखाता है, केस के बदलाव को दिखाता है, जेंडर के बदलाव को दिखाता है। अगर आप कम समझ रहे हो तो देखें, NOUN जैसे आपने कोई शब्द लिखा, कोई भी शब्द ले लें, जैसे डिवोशन, ठीक है, डिवोशन। अब आप नहीं समझ पा रहे हैं क्या है, लेकिन ये टी आई ओ एन देख करके आप समझ सकते हैं यह एक NOUN है आपका। ADJECTIVE भी आप समझ सकते हैं, जैसे आपने लिखा इनविंसिबल, है ना, अजेय, अपराजेय, इनविंसिबल। तो इनविंसिबल आपने देखा तो फिर जैसे आपने आई बी एल ई देखा तुरंत आप जान गए कि यह एक ADJECTIVE है। कोई VERB ले लें, जैसे आपने लिखा रियलाइज, जैसे आपने आई जेड ई या I S C देखा, नॉर्मली समझ गए कि यह क्या है, एक VERB है। मान लीजिए कहीं आपने लिखा हाईली, सॉरी एल है ये, highly, H I G H L Y है, हाईली। जैसे आपने हाई में एल वाई देखा तुरंत समझ गए आप एडवर्ब है, ये आपने पहचान लिया। इसके अलावा टेंस भी पहचान सकते हैं बच्चों, जैसे आपने लिखा वार्न, ठीक है, ये पहचान नहीं है, लेकिन आपने इसमें ईडी जोड़ दिया, ये जो ईडी है ये क्या हो जाएगा, एक सफिक्स हो जाएगा जिसने उसका टेंस बदल दिया। डिग्री भी देखिए कैसे बदल सकते हैं, आपने लिखा टॉल, आपने बना दिया टॉलर, ई आर ने उसकी डिग्री बदल दिया, या आपने इसे ई एस टी बना दिया, चलिए ई एस टी बना दे रहे हैं, इस ई एस टी ने डिग्री बदल दिया। टॉल पॉजिटिव था लेकिन टॉलर कंपेरेटिव हो गया, टॉलेस्ट सुपरलेटिव हो गया, डिग्री बदल दिया। नंबर देखिए कैसे बदलता है, आपने लिखा बॉय, ये सिंगुलर था, आपने एस जोड़ दिया, इस सफिक्स ने इसका नंबर बदल दिया, प्लूरल हो गया। केस देखिए कैसे बदलता है, आपने लिखा गर्ल, यह नॉमिनेटिव केस या ऑब्जेक्टिव केस में हो सकता है, लेकिन आपने इस पर एपोस्ट्रॉफी एस लगा दिया, अभी पॉजिटिव केस हो गया, केस बदल गया। जेंडर देखिए कैसे बदल सकता है, आपने लिखा पोएट, यह नॉम, ओ, सॉरी, यह एक मैस्कुलिन जेंडर में है, आपने ई एस डबल एस जोड़ दिया, अभी क्या हो गया, फेमिनिन जेंडर हो गया। ये सारे जो ई डबल एस है ना, इधर जो आपने एपोस्ट्रॉफी एस लिया, ये जो एस आपने जोड़ा, ये ई आर या ई एस टी जोड़ा, ई डी जोड़ा आपने, ये सारे, और ये जो NOUN, ADJECTIVE, VERB और एडवर्ब में आपने सफिक्स से जोड़े, ये सारे रोल्स किसके हैं बच्चों, सफिक्स के हैं। यानी कभी आप किसी से अगर पूछें कि एक सफिक्स क्या-क्या कर सकता है, तो आप देखेंगे बहुत सारे लोग उलझ जाएंगे। अब तो आप जान सकते हैं ना कि एक सफिक्स एक NOUN की पहचान हो सकता है, एक सफिक्स एक ADJECTIVE की पहचान हो सकता है, एक सफिक्स एक VERB की पहचान हो सकता है, एक सफिक्स एक एडवर्ब की पहचान हो सकता है। इसके अलावा एक सफिक्स एक केस बता सकता है, एक सफिक्स एक जेंडर बता सकता है, एक सफिक्स एक नंबर बता सकता है, एक सफिक्स एक पूरा उसकी डिग्री बता सकता है और एक सफिक्स उसका टेंस बता सकता है। यानी नौ प्रकार के परिवर्तन एक सफिक्स के द्वारा हम कर सकते हैं बच्चों। तैयार कर लीजिए, काम आएगा आप, ठीक है। अगर आप दूसरों से डिफरेंट रहेंगे तभी आप विजयी होंगे। अगर आप सबके जैसे हैं तो कॉमन जिंदगी जिएंगे और कॉमनली मर जाएंगे, कोई जान भी नहीं पाएगा, ठीक है। इसलिए अगर ये दिखना है कि आप अलग हो तो अलग प्रकार की नॉलेज, अलग प्रकार का इंफॉर्मेशन भी आपको रखना होगा। आपने नीदर पढ़ा था, सेम क्राइटेरिया पे ईदर होता है। जब आपने नीदर पढ़ा था, ये कल आपने पढ़ा था ना, याद है जो बच्चे पढ़े थे, नीदर क्या होता है? दो में से एक भी नहीं, यही होता है ना, दो में से एक भी नहीं। तो नीदर में से एन हट गया बच्चों, अब क्या हो गया, ये ईदर हो गया। अब ये पॉजिटिव हो गया तो क्या हो जाएगा, दो में से एक, यानी जो दो में से एक है वो ईदर है और दो में एक भी नहीं है वो नीदर है, ठीक है। ये भी वैसे ही बिल्कुल है, जैसे नीदर था वैसे ये भी एक कंजंक्शन के रूप में यूज हो सकता है। देखिए कैसे, यहां देखिए ईदर का कॉम्बिनेशन है ना आर से। This room can be used either as a guest room or as an office, यानी ईदर के साथ यहां आर जुड़ दिया और दो आपके, अ, फ्रेजेस को जोड़ दिया गया, यहां इसने कंजंक्शन का कार्य किया। जैसे नीदर था वैसे ईदर भी एक PRONOUN की तरह कार्य कर रहा है, तो वैसे इसका भी रहेगा। देखिए you can take either of है ना, और ऑफ के बाद देखिए क्या है, टू रूट्स। मैंने कहा था नीदर का भी प्रयोग और ईदर का भी प्रयोग दोनों का दो में से एक या दो में से कोई नहीं के लिए आप करेंगे, ठीक है। यहां भी देखिए either of the two roads है। अगर बच्चों यहीं टू के बजाय थ्री होता ना तो फिर ये गलत हो जाता, तब यहां ईदर के बजाय आगे पढ़ेंगे आप क्या हो जाता, एनी हो जाता, ठीक है। ध्यान रखिएगा, काम आएगा कंप्लीशन में आपके। You can take either of, जैसे ईदर के बाद आपने ऑफ देखा तुरंत समझ जाए PRONOUN है। इसका फायदा क्या होगा कि इसके बाद हमेशा प्लूरल NOUN आएगा, देखिए, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। यहां भी देखिए ईदर ऑफ है यानी PRONOUN है ईदर यहां पे, तो इसका फायदा क्या है कि इसके बाद जब भी आएगा देखिए प्लूरल आएगा। Either of these two girls, अर्थात इन दोनों में से कोई एक, ये इसका अर्थ हो जाएगा। यह भी एक ADJECTIVE के अर्थ में प्रयोग होता है, और जब ADJECTIVE के अर्थ में प्रयोग होगा तो इसके तुरंत बाद देखिए क्या हो जाएगा, एक NOUN हो जाएगा, और वो NOUN क्या रहेगा, सिंगुलर। देखें ईदर के बाद इंस्ट्रूमेंट सिंगुलर है, ईदर के बाद बॉय सिंगुलर है आपका। ये चीजें मैंने नीदर का कल पढ़ाया था, अगर आपका छूट गया हो तो वहां जरूर देख लीजिएगा। चीजें धीरे धीरे, कल को मैं आपको बच्चों ऐसे कोई वाक्य दूंगा और आप कर लेंगे तो मुझे खुशी होगी। देखिए मैं कैसे दूंगा, मैं आपको बता रहा हूं, एक मिनट बस।
देखें, अगर कहीं पे ऐसे लिखा हो, आपको ऐसे लिखा हो either of the two leaders are coming, ठीक है। मैं एक और चीज कर रहा हूं बच्चों, ठीक है, यहां पे मैं टू के बजाय, एक मिनट बस रुक जाए, एक मिनट बस, ठीक है, और यहां मैंने ले लिया पेन, तो इधर ऑफ द थ्री लीडर्स ले लिया, ठीक है। अब आप देखें क्या क्या कर सकते हैं। पहले सबसे बच्चे, पहले बच्चों आपने जाना ईदर ऑफ होगा, यानी दो में से कोई एक होगा, तो ईदर ऑफ के बाद जब भी आएगा प्लूरल NOUN आएगा, तो लीडर्स तो प्लूरल ही है, सही है। लेकिन ध्यान से देखें लीडर्स के पहले मैंने क्या लिया, थ्री, इसका मतलब यहां ईदर नहीं होगा, इसका मतलब यहां क्या होगा, एनी हो जाएगा या वन भी हो सकता है, ठीक है। अब ये गलती आपने जान ली। दूसरी, जब भी ईदर रहेगा, अगर ईदर है तो अगर यहां टू ही रहता मान लीजिए तो इधर सही होता, तो जब भी ईदर ऑफ रहेगा तो VERB हमेशा क्या रहेगी आपकी, सिंगुलर रहेगी, यानी आर नहीं होगा, इज हो जाएगा। अब फिर इस देख लें, अब हम ऐसे फाइनली लिख दे रहे हैं, मान लीजिए है either of the two boys are here, क्या सही है बच्चों, गलत है। जैसे आपने ईदर ऑफ देखा तुरंत समझ आया आर नहीं होगा, क्या हो जाएगा, इज हो जाएगा, ठीक है। ये कंपटीशन लेवल है जो धीरे धीरे मेंटेन करेगा। आज से ही मेरा एमबी पब्लिकेशन का जो प्रीवियस ईयर के सेट्स हैं उसमें एक एक सेट के जो मेन क्वेश्चंस हैं वो मैं सॉल्व कराने जा रहा हूं, जिसके शुरू में क्वेश्चंस मैंने दिखाए उसका वीडियो मैं अलग से बना के डालूंगा, जो बच्चे चाहें वो उसे देख सकते हैं। शायद वो पांच बजे के आसपास वो वीडियो मैं अपलोड करूंगा, आप देख सकते हैं उसे। और ये देखिए बहुत बढ़िया सेक्शन, बहुत सारे बच्चे इसे हल्के में लेते होंगे बच्चों, पर अगर आप मेरे इस क्राइटेरिया पे काम करेंगे तो बहुत सारे बच्चों की मैं प्रीपोजिशन की समस्या मैं दूर कर दूंगा, लेकिन तभी जब एक कंटिन्यूली यानी कंटिन्यूअसली कहिए बल्कि आप इसे करते रहें। इसके पहले के तीन चार सेट्स मैंने दिया है, टेलीग्राम पे मैं उनके आंसर्स भी दे रहा हूं, लिख रहा हूं कौन सा प्रीपोजिशन कहां लग रहा है, उसे जरूर देखें आप, ठीक है। यहां भी आप करिएगा, पांच अच्छे प्रकार के प्रीपोजिशंस आप जानेंगे, अच्छे शब्दों वर्ड्स के साथ आप अच्छे प्रीपोजिशन जानेंगे, आप जरूर करिएगा, नहीं आएगा मेरे से पूछेगा आप। जैसे वह अध्ययन में डूबा हुआ था, यहां डूबने का मतलब क्या होता है बच्चों, जानते होंगे आप, एब्जॉर्ब, यही होता है ना। तो अब आपको यह जानना होगा कि एब्जॉर्ब के साथ कौन सा प्रीपोजिशन यहां लगाना है, ठीक है। उसने मेरे प्रस्ताव को सहमति दे दी, तो अगर आप इजी करना चाहेंगे तो ही एक्सेप्टेड माई प्रपोजल, ठीक है। लेकिन अगर आप अच्छा प्रयोग करेंगे तो सहमति देने के लिए आपको क्या यूज करना होगा, एक्सीड। अब एक्सीड के साथ कौन सा प्रीपोजिशन लगाना है ये आपको देखना होगा। वह मेरी सलाह के अनुसार कार्य किया, ये तो अनुसार कार्य करना आप जानते होंगे, अकॉर्डिंग टू होता है आपका। मैं विदेशियों से बात करने का अभ्यस्त हूं। अभ्यस्त होने के लिए आपको याद है क्या होता है? याद है? अकस्टम्ड। अब अकस्टम्ड के साथ कौन सा प्रीपोजिशन लगाएंगे ये आप देखिएगा। और वह शराब पीने का आदी है, आदी है वो भी शराब पीने का, तो नेगेटिव चीजों के लिए हम क्या लगाते हैं, याद है ना आपको? अडिक्टेड। अब अडिक्टेड के साथ क्या लगाते हैं वो आपको देखना। अगर ये आप सब करेंगे बच्चों तो प्रीपोजिशन से संबंधित मैं आपकी जो एरर्स आप करते हैं इसी से मैं दूर करा दूंगा। आगे बढ़ता हूं और ये वोकैब का सेक्शन आपका है। पहला वर्ड है आपका एपिडेमियोलॉजिस्ट। एपिडेमियोलॉजिस्ट ये बना होगा, समझते होंगे बच्चों इससे, epidemic plus logy plus IST. Epidemic महामारी, बीमारी, लॉजी अध्ययन और आईएसटी वो व्यक्ति जो ऐसा करता है, यानी जो महामारी के अध्ययन का आईएसटी होता है, विशेषज्ञ होता है, वो क्या होता है? एपिडेमियोलॉजिस्ट होता है। मीन्स महामारी विद, विद मतलब विद्वान, जो महामारियों से संबंधित विद्वान होता है वो एपिडेमियोलॉजिस्ट होता है। अर्थात जो ये जानते हैं कि उस डिजीज को कैसे कंट्रोल करना है वो एपिडेमियोलॉजिस्ट होते हैं। ठीक है, यानी ये एक तरह से, अ, महामारी को नियंत्रित करने का जो विज्ञान है उसके बारे में पूरी जानकारी रखते हैं, उन्हें हम एपिडेमियोलॉजिस्ट कहते हैं। क्रिपल्ड, क्रिपल्ड क्रिपल से बना है। क्रिपल मीन्स VERB के रूप में क्या होता है? क्रिपल मीन्स किसी को कमजोर करना। तो जो क्रिपल्ड है वो क्या हो जाएगा ADJECTIVE के रूप में बच्चों? कमजोर। जो कमजोर है वही क्या है? अशक्त है, जिसके पास शक्ति नहीं, ताकत नहीं है। तो क्रिपल्ड एक ADJECTIVE के रूप में है अशक्त, अर्थात तो डिसेबल्ड है यानी अशक्त है, पैरालाइज्ड है मीन्स कहीं कहीं विकलांग है, लेम है लंगड़ा है, तो वो क्रिपल्ड है। क्रिपल्ड व्यवस्थाएं भी हो जाती हैं, क्रिपल्ड इकोनॉमी भी हो सकती है आपकी, यानी कमजोर अर्थव्यवस्था। ठीक है, एनॉर्मस आपने पहले भी पढ़ा है। एनॉर्मस जो बहुत विशाल हो, बड़ा हो, वो एनॉर्मस है। जो साइज में या क्वांटिटी में बहुत बड़ा होता है, ज्यादा होता है, वो एनॉर्मस है। यानी जो ह्यूज है, विशाल है, वास्ट है, विशाल है, एक्सटेंसिव है, बहुत ज्यादा है, अधिक है, एक्सपेंसिव है, फैला हुआ है, ब्रॉड है, विस्तृत है, वो क्या है? एक ADJECTIVE के रूप में एनॉर्मस है। जो बच्चे शुरू से जुड़ रहे हैं उन्हें अब याद ही होगा, ओ यू एस कहीं भी है, क्या है वो? ADJECTIVE है वो। तो एनॉर्मस क्या हो जाएगा? विशाल, बड़ा।
ड्रा अप, जब भी आप किसी की रूपरेखा बनाते हैं, उसका एक खाका बना लेते हैं, तो आप क्या करते हैं, ड्रा अप करते हैं, अर्थात एक प्लान बना लेते हैं या बेसिक डिटेल्स किसी चीज की बना ले लेते हैं आप, तो आप ड्रा अप करते हैं। मीन्स क्या करते हैं, प्रारूप बनाना, अर्थात एक तरह से ड्राफ्टिंग करना या प्रिपेयरिंग करना, अर्थात एक प्लानिंग कर लेना, ये ड्रा अप है आपका। ये तो कम से कम चार पांच बार आप पढ़ चुके होंगे, इंपॉर्टेंट वर्ड इसलिए मैं बार बार दे रहा हूं। कहीं भी I T Y, ये फ्रेजल VERB था ड्रा अप आपका, कहीं भी आपने I T Y देखा तो इतना समझ ही गए होंगे ये एक NOUN के रूप में है। वल्नरेबल, वल्नरेबिलिटी है ना, वल्नरेबल वो व्यक्ति होता है जो, जो व्यक्ति किसी चीज का, स्पेशली बीमारी वगैरह का आसानी से शिकार हो जाता है, तो वल्नरेबिलिटी NOUN है, अर्थात आसानी से शिकार होने की जो कार्य है वो वल्नरेबिलिटी। जैसे कोई कहे उसके अंदर इस रोग के प्रति वल्नरेबिलिटी ज्यादा है, अर्थात वो आसानी से इसका क्या हो सकता है, शिकार हो सकता है, अर्थात वह वल्नरेबल है, अर्थात वो आसानी से शिकार हो सकता है। भेद्यता, जब कोई बीमारी वगैरह आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को भेद करके आपके अंदर प्रवेश कर जाए तो आप उस बीमारी के लिए क्या हैं, वल्नरेबल हैं, और आपके अंदर क्या है, वल्नरेबिलिटी है, ठीक है। अर्थात कहीं न कहीं आप एक्सपोज्ड हैं, अर्थात आपको कोई भी शिकार बना सकता है क्योंकि आपके अंदर वल्नरेबिलिटी है। Put the cart before the horse, कुछ बच्चों ने जरूर पढ़ा होगा, एक ईडियम है आपका ये। नॉर्मली क्या होता है बच्चों, कार्ट पहले होता है और उसके सामने हार्स होता है, लेकिन हम कर क्या रहे हैं, हम उस हार्स के सामने क्या रख रहे हैं, कार्ट रख रहे हैं, यानी हम उल्टा कार्य कर रहे हैं, गलत तरीके से कर रहे हैं, अर्थात गलत आर्डर, गलत क्रम का हम प्रयोग कर रहे हैं। तो पुट the cart, cart समझते हैं ना बच्चों, जो बैलगाड़ी होती है या जिसमें बैठते हैं, इक्का जिसको हम लोग कहते थे वो। Put the cart before the horse means गलत तरीके से कार्य करना, मेरी भाषा में उल्टा कार्य करना, उल्टे क्रम में कार्य करना। प्रीवलेंस प्रिवेल से बना है, प्रिवेल मीन्स व्याप्त होना, तो प्रीवलेंस जो चीजें व्याप्त हो, प्रबल हो, हर जगह पाई जाती हो, उनका प्रीवलेंस होता है। NOUN के रूप में देखिए ई एन सी ई है ना, NOUN के रूप में है प्रीवलेंस, प्रबलता किसी चीज की, ठीक है। उसका प्रीडोमिनेंस है, प्रबलता है, प्रीपॉन्डरेंस है, प्रबलता है, डोमिनियन है, प्रबलता है, कॉमन, कॉमननेस है, अर्थात हर जगह वो चीज पाई जा सकती है क्योंकि उसका प्रीवलेंस है, हर जगह वो व्याप्त है। वनस इंपॉर्टेंट वर्ड है, छोटा वर्ड है लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। वनस क्या होता है बच्चों, दायित्व, या अगर आपको ये वर्ड याद हो, जिम्मेदारी। जब किसी के ऊपर कोई वनस होता है तो वास्तव में उसके ऊपर एक दायित्व होता है, अर्थात एक रिस्पांसिबिलिटी होती है, एक लाइबिलिटी होती है, या एक ये होती है बच्चों अकाउंटेबिलिटी होती है। क्या होती है? जिम्मेदारी होती है, मीन्स एक दायित्व होता है। तो वनश क्या हो जाएगा? दायित्व। और ये हमारे सामने है EDITORIAL, ठीक है बच्चों। आप अपनी राय जरूर दिया करें बच्चों। आप में से बच्चे कम कमेंट्स करते हैं, आप बताया करिए जहां कमियां हो वहां बताएं। जैसे आज का सेशन कैसा लगा आपको, अच्छाई रही, कमी रही, जरूर शेयर करें बच्चों, इससे कई फायदे होंगे। कुछ बच्चे इंग्लिश में कोशिश किया करें, जैसे मैं एक चीज़ देखता हूं, संजय हैं, वो रेगुलरली इंग्लिश में कमेंट्स लिखते हैं, इससे उनका उन, उनसे पूछे ना, उनको बहुत फायदा होता होगा। सोच के लिखते होंगे, वर्ड्स इस्तेमाल करते हैं अच्छे अच्छे वो, इससे आपको फायदा, क्योंकि जब तक शब्दों का आप यूज नहीं करेंगे तब तक वो शब्द आपको नहीं आएगा। तो आप लिखा करिए, सर आज आपने जो पढ़ाया वो इनक्रेडिबल था, या सर आपने आप आज आपने पढ़ाया वो वर्स था, मीन्स खराब था। ऐसे बताया करिए बच्चों, आपकी WORD-POWER अच्छी होगी। मेरी आप शिकायत करें, अच्छाई बताएं अपनी जगह, लेकिन आप अच्छे बन जाएंगे और यही मेरा टारगेट है बच्चों। चलें, रॉन्ग प्रायोरिटीज, प्रायोरिटीज याद अक्सर आप कहते हैं प्रायोरिटी भी इसे बहुत लोग पढ़ते हैं, तो रॉन्ग प्रायोरिटीज यानी प्रायोरिटीज याद है, जैसे लोग कहते हैं ये मेरी प्राथमिकता में नहीं है, यानी ये मेरी प्रायोरिटी में नहीं है। तो रॉन्ग प्रायोरिटीज हो यानी गलत प्राथमिकताएं, यानी जो आप करने जा रहे हैं, जो आपकी मेन मुख्य चीजें हैं, वो जो आप करने जा रहे हैं कहीं ना कहीं क्या है, वो रॉन्ग है, वो गलत। यहां रॉन्ग ADJECTIVE है, प्रायोरिटीज आपका NOUN के रूप में यूज किया गया। On keeping religious places open, यानी किस पर है ये? धार्मिक स्थलों को कीपिंग ओपन क्या रखने पर, खुले रखने पर है ड्यूरिंग अ पैंडेमिक, वो भी कब? जब एक महामारी फैली हुई है, यानी एक महामारी के दौरान जो धार्मिक स्थल हैं उनके खुले रखने पर ऑन, उसी पर ये EDITORIAL. यहां कीप ओपन एक साथ है, कीप ओपन मीन्स खुला रखना। By opening up religious places for worship now, India risks high community transmission. By preposition है, ओपनिंग अप, अब रिलीजियस प्लेसेस तो ओपन कर नहीं रहे हैं बच्चों, वो रिलीजियस प्लेसेस ओपन हो रहे हैं, तो आप इसे प्रेजेंट पार्टिसिपल भी ले सकते हैं, लेकिन यहां वास्तव में ये जीरंड के रूप में क्या हो रहा है, यूज हो रहा है। लेकिन अगर आप इसे इंडिया से जोड़ेंगे, भारत अगर ओपन कर रहा है तो फिर ये किस रूप में कार्य कर रहा होगा, प्रेजेंट पार्टिसिपल के रूप में कार्य कर रहा होगा। लेकिन चूंकि बाई के बाद है तो आप जीरंड के सेंस में भी यूज कर सकते हैं। रिलीजियस क्या यहां पे है आपका, आई ओ यू एस है, यानी क्या है आपका ये ADJECTIVE है आपका। प्लेसेस प्लूरल बनाया गया, मीन्स NOUN है आपका, वैसे भी ये आपका SUBJECT की तरह काम कर सकता है। फार प्रीपोजिशन यहां पे है, वर्शिप प्रार्थना के रूप में है यानी NOUN के रूप में है फार के बाद, नाउ एडवर्ब है। अब इंडिया NOUN है SUBJECT के रूप में। रिस्क, देखिए रिस्क दो होता है बच्चों, रिस्क एक NOUN भी होता है, इसका मतलब क्या हो जाएगा? खतरा, और यह एक VERB भी होती है, मीन्स खतरा उठाना, खतरे में डालना, ये हो जाएगा। तो यहां रिस्क में एस जोड़ा गया है और इंडिया के लिए यह VERB की तरह कार्य कर रहा है, इट मीन्स यहां क्या हो गया आपका? VERB हो गया। हाई कम्युनिटी ट्रांसमिशन, अगर कम्युनिटी ट्रांसमिशन एक क्या है आपका, एक कंपाउंड NOUN है, तो इस कंपाउंड NOUN के लिए हाई किस चीज का काम कर रहा है? ADJECTIVE का काम कर रहा है, ठीक है। वैसे हाई एडवर्ब की तरह भी कार्य करता है और एक ADJECTIVE की तरह भी कार्य करता है और एक NOUN की तरह भी कार्य करता है। मैं जैसे जैसे धीरे धीरे वर्ड्स दे रहा हूं ना, इधर मैंने आपको बट दिया था, इधर मैंने यट दिया था, फिर मैंने नीदर दिया, आज मैंने ईदर दिया। ऐसे वो स्पेशल यूज ऑफ वर्ड्स में जरूर देखा करें कोई शब्द कैसे कैसे यूज होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों और देखते हैं क्या है यहां पे। करें by opening up religious place. बच्चों अगर बीच में मेरी वीडियो जो मैं बोलता हूं अगर ये कहीं लाइक करती है तो बुरा ना माने, सही हो जाएगा वो, लेकिन जो आप पढ़ रहे हैं वो एक्चुअली चलता रहे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए आपको। By opening up religious places, यानी धार्मिक स्थलों को ओपन करके, खोल करके, यानी खोलने के द्वारा, फॉर वर्शिप नाउ, किस चीज के लिए? प्रार्थना के लिए, पूजा के लिए। यानी अब पूजा के लिए, प्रार्थना के लिए इन धार्मिक, धार्मिक स्थलों को खोलने के द्वारा इंडिया रिस्क, भारत कहीं ना कहीं खतरा मोल ले रहा है हाई कम्युनिटी ट्रांसमिशन, किसका, किससे इसका? बहुत अधिक कम्युनिटी ट्रांसमिशन का। यानी अगर प्रार्थना के लिए, पूजा के लिए अगर धार्मिक स्थलों को खोला जा रहा, ओपन अप किया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं भारत हाई कम्युनिटी ट्रांसमिशन, यानी एक दूसरे से एक दूसरे में फैलने का भारत कहीं ना कहीं क्या मोल ले रहा है? खतरा मोल ले रहा है। अर्थात कम्युनिटी ट्रांसफर, ट्रांसमिशन का खतरा क्या हो जा रहा है? बढ़ जा रहा है, यदि भारत प्रार्थना के लिए इन धार्मिक स्थलों को क्या कर रहा है? ओपन कर रहा है, जैसा कि भारत ने किया है 8 जून से। देखें, some things are better kept for later. Some things, some के बाद देखिए काउंटेबल प्लूरल NOUN के रूप में यूज किया गया। कुछ चीजें आर बेटर, बेहतर होती हैं, केप्ट फॉर लेटर, यदि आप उन्हें बाद के लिए रख लेते हैं, ड्यूरिंग अ पैंडेमिक, एक किसके दौरान? महामारी के दौरान। यहां ड्यूरिंग प्रीपोजिशन है। तो एक महामारी के दौरान अगर आप कुछ चीजों को बाद के लिए रख लेते हैं तो आर बेटर, वो चीजें क्या होती हैं? बेहतर होती हैं, अर्थात महामारी के दौरान उनका प्रयोग न करना चाहिए।
एंड और जो बच्चे सोचते हैं फुल स्टॉप के बाद एंड नहीं आ सकता, वो बच्चे देख लें आप बच्चों, है ना। एंड और पब्लिक वर्शिप, जो सार्वजनिक पूजा होती, सार्वजनिक प्रार्थना होती है, इज वर्शिप सिंगुलर है तो इज लगाया गया, तो public worship is certainly one of them, और उन्हीं में से पब्लिक वर्शिप, सार्वजनिक रूप से प्रार्थना निश्चित रूप से वन ऑफ देम है, उनमें से एक है। क्या? पब्लिक वर्शिप, सार्वजनिक प्रार्थना किनमें से एक है? उन चीजों में से जिनके लिए अच्छा है कि उन्हें आप बाद के लिए रखें, यदि क्या छाई, क्या फैली हुई है, महामारी फैली हुई है, तो इन बाद के लिए रखी जाने वाली चीजों में से एक चीज है पब्लिक वर्शिप, जो निश्चित ही उन्हीं में से एक है। वन ऑफ के बाद हमेशा प्लूरल NOUN या PRONOUN लीजिएगा बच्चों, हमेशा। व्हेन, जब एपिडेमियोलॉजिस्ट यानी जो महामारी विद थे, यानी जो डिजीज के कंट्रोल करने के विद्वान थे, जानकार थे, when epidemiologist were recently, recently means हाल ही में, एडवर्ब के रूप में होता है, जब उन एपिडेमियोलॉजिस्ट से वर रिसेंटली हाल ही में पोल्ड, उनका मत लिया गया, इन द यूएस, कहां पर? अमेरिका में, देखिए स्थान है तो इन लगाया गया, यानी अमेरिका में जब उन एपिडेमियोलॉजिस्ट से उनका मत लिया गया आन किस चीज पर, कि when they would think of attending religious service, यानी वो कब सोच रहे हैं ऑफ अटेंडिंग रिलीजियस सर्विस, किसी प्रार्थना सभा में शामिल होने के लिए। यानी उन एपिडे-, एपिडेमियोलॉजिस्ट से पूछा गया, उनसे पोल किया गया, उनका मत लिया गया यूएस में इस बात पर कि वो कब सोच रहे हैं कि वो किसी रिलीजियस सर्विस में शामिल होंगे। तो 43% ऑफ अबाउट 200 रिस्पोंडेंट्स, रिस्पोंडेंट्स मींस उत्तर देने वाले, यानी करीब लगभग 200 जवाब देने वालों में से करीब 43% जो थे सेड, उन्होंने कहा क्या कि दे वुड कंसिडर, कंसिडर विचार करना, कि वो विचार करेंगे दैट कि इन 3 मंथ्स, कि वो 3 महीने से टू अ ईयर, एक साल के बीच में वो रिलीजियस सर्विस को क्या करें, अटेंड करें। यानी उन्होंने कहा कि कम से कम 3 महीने और अधिक से अधिक 1 साल लगेंगे जब वो रिलीजियस सर्विस को क्या करेंगे, अटेंड करेंगे। और हमारे यहां अभी सम करने लगे। एंड और एन इक्वल नंबर, और उसी के समान तिरालीस परसेंट थे ना जिन्होंने कहा कि तीन महीने से एक साल हम लेंगे, एंड एन इक्वल नंबर, और उतनी ही संख्या में सेड लोगों ने कहा कि नॉट फॉर वन ईयर, कि एक साल तक तो हम किसी रिलीजियस प्लेसेस पर नहीं जाएँगे, नहीं प्रार्थना करेंगे। नहीं, हमारे यहाँ क्या है बच्चों, हमारा जो धर्म है वो हमारे देश से बड़ा हो जाता है, यानी हमारा जो धर्म है वो इस पैंडेमिक के इस क्राइसिस से बड़ा हो जाता है। चाहे हम हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, कुछ भी हो, हमें इस समय यह ध्यान में रखना चाहिए कि हमें इन सबसे ऊपर लोगों की जान बचाना है। और जब इन धार्मिक, धार्मिक स्थलों पर लोग जाएँगे तो निश्चित ही ये कम्युनिटी ट्रांसमिशन के रूप में फैलेगा। अगर आप देखेंगे बच्चों तो यह जो टोन होगा EDITORIAL का, आप समझ सकते हैं वो फिर से क्या होगा, कंप्लेनिंग। ये शिकायतें हैं बच्चों, जहाँ लेखक की शिकायत है कि सरकार को ऐसा नहीं करना चाहिए था, ठीक है। और आप समझ रहे हो किस पर है, जो इस सारे रिलीजियस प्लेसेस को ओपन कर दिया गया है उसी पर है, जहाँ पे EDITORIAL के राइटर कहते हैं कि सरकार को ऐसा नहीं करना चाहिए था क्योंकि इससे कम्युनिटी ट्रांसमिशन फैलने का क्या है, खतरा बढ़ गया है। देखें तो यानी तिरालीस परसेंट लोगों ने कहा कि तीन महीने से एक साल लग सकते हैं जब वो रिलीजियस सर्विस को ज्वाइन करेंगे, और उतनी ही संख्या में लोगों ने कहा कि एक साल तक तो वो ऐसा करने वाले नहीं हैं बच्चों, ठीक है। बढ़िया चीज बच्चों, ये सोचना चाहिए। और आगे इससे भी बेहतर लाइनें पढ़ेंगे आप, जो जहाँ पे चाहे वो, अ, कुछ मंदिरों के लोग हों, चाहे मस्जिदों के हों, मीन्स इस्लामिक कुछ ट्रस्ट या बॉडीज थे, कुछ चर्चेज वगैरह थे, जिन्होंने कहा यानी हम अपने धार्मिक स्थल नहीं खोलेंगे क्योंकि जान माल ज्यादा बेहतर है बच्चों बचाना अपेक्षाकृत किसी इस तरह की पूजा प्रार्थना में एंगेज करना। देखें बच्चों, देयर, देयर मतलब समझ रहे हैं बच्चों, वो जो 200 रिस्पोंडेंट्स थे यानी उत्तर देने वाले लोग थे। देयर कॉशन, कॉशन मीन्स चेतावनी या सावधानी होता है ना, प्रिकॉशन सावधानी, कॉशन चेतावनी। Their caution on mass mass religious gatherings, यानी उनकी जो चेतावनी थी किससे, इस पर, ऑन मॉस रिलीजियस गैदरिंग्स, यानी एक तरह से बहुत एक भीड़ के रूप में धार्मिक रूप से जहाँ लोग क्या हो जाए, इकट्ठे हो जाए, यानी सामूहिक धार्मिक भीड़ को लेकर उनकी जो चेतावनी थी, विच जो सामूहिक भीड़ do not lend themselves to physical distancing, जो सामूहिक भीड़ किस चीज के लिए अपने आप को तैयार नहीं करती है, फिजिकल डिस्टेंसिंग के लिए तैयार नहीं करती है, एंड और वो सामूहिक धार्मिक जो भीड़ है हैव अ हिस्ट्री, उनका कहीं ना कहीं एक इतिहास रहा है ऑफ एम्पलीफाइंग, बढ़ाने का द कोविड नाइनटीन पैंडेमिक, इस कोविड नाइनटीन महामारी को in more than one country, वो भी एक से अधिक देश में। यानी फिर देखिए बच्चों, यानी उन लोगों ने एक तरह से कहा ना कि अभी हम तीन महीने से एक साल तक, या उतने लोगों ने कहा एक साल तक हम किसी धार्मिक स्थल पर नहीं जाएंगे पूजा प्रार्थना करने, तो उनकी जो चेतावनी थी कि मास रिलीजियस गैदरिंग्स जो हैं, यानी सामूहिक रूप से जो धार्मिक भीड़ होती है, which do not lend themselves to physical distancing, जो क्या नहीं करते हैं, फिजिकल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करते हैं, and have a history of amplifying the COVID nineteen pandemic, और कोविड नाइनटीन महामारी को बढ़ाने का, फैलाने का उनका एक इतिहास रहा है in more than one country, वो भी एक से अधिक देशों में। ऐसी उनकी जो चेतावनी थी, ऐसी, ऐसा उनका जो कॉशन था, शुड सोबर डाउन, वो कहीं ना कहीं सोबर डाउन करना चाहिए। क्या करना चाहिए? गवर्नमेंट्स को सोबर डाउन करना चाहिए। मींस सोबर डाउन मींस गंभीर हो जाना, यानी सरकारों को कहीं ना कहीं गंभीर हो जाना चाहिए उनके उस कॉशन, चेतावनी पर। वो सरकारें बच्चों दैट आर कीन, जो बहुत ईगर हैं, बहुत अलाकुडस हैं, मींस बहुत उत्सुक हैं, बहुत क्यूरियस हैं, यानी वो सरकारें जो बहुत उत्सुक हैं टू ओपन रिलीजियस प्लेसेस, क्या करने के लिए? धार्मिक स्थलों को खोलने के लिए early in the unlock phase, अर्थात ये जो अनलॉक का चरण चल रहा है इसके शुरू में ही ये रिलीजियस प्लेसेस को खोलने के लिए बहुत कीन हैं। कीन मतलब ये लोग बहुत क्या हैं, ईगर हैं बच्चों, मीन्स क्या है, बहुत उत्सुक हैं ये सरकारें जो हैं। इवन विद ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, यानी हो सकता है कि आप इसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, ई पासेस यानी कहीं कहीं इंटरनेट के द्वारा पास दे रहे हो, डिस्टेंस मार्किंग यानी डिस्टेंस मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हो, and use of personal protective equipment by staff, और हो सकता है कि जो स्टाफ है उसके द्वारा पीपीई यानी personal equipment, personal protective equipment का भी प्रयोग किया जा रहा हो, लेकिन जो गैदरिंग्स हैं, जो भीड़ है, जमघट है, इन कन्फाइंड स्पेसेस, कौन से स्थानों पर? कन्फाइंड स्पेसेस, सीमित स्थानों पर, छोटे स्थानों पर, उन स्थानों पर जो भीड़ है, Go against the grain of infection prevention principles, उन स्थानों पर जो भीड़ है वो grain of infection prevention principle, यानी जो इन्फेक्शन को रोकने के सिद्धांत हैं उसके जो तत्व हैं उसके गो अगेंस्ट, खिलाफ चली जाती है। इसीलिए रिलीजियस प्लेसेस को अभी खोलने की आवश्यकता नहीं थी। It is heartening, heart means दिल, तो हार्ट में ई एन जोड़ दिया गया, VERB बना दिया गया हार्टेन, तो हार्टेन दिल देना, अर्थात किसी को ढांढस देना, अर्थात साहस देना, अर्थात एक तरह से कहीं कहीं इनकरेज करना। तो इट इज हार्टेनिंग यानी ये साहस बढ़ाने वाला है, अर्थात धीरज बढ़ाने वाला है। क्या? दैट की सम टेम्पल बोर्ड्स, कुछ जो मंदिरों के बोर्ड्स हैं, चर्चेज जो कुछ गिरजाघर हैं, एंड इस्लामिक रिलीजियस बॉडीज, और कुछ जो इस्लामिक धर्म के जो बॉडीज हैं, उनके निगम हैं, संस्थाएँ हैं, have wisely decided, have plus verb के थर्ड फॉर्म, यानी हैव वाइजली डिसाइडेड, उन्होंने बहुत बुद्धिमानी पूर्वक निर्णय लिया है टू रिमेन क्लोज्ड, कि वो मंदिर, वो चर्चेज, वो जो मस्जिदें हैं, वो टू रिमेन क्लोज्ड, वो क्या रहेंगे? बंद रहेंगे, खुलने वाले नहीं हैं। इट इज हार्टनिंग, और ये दिल को सुकून देने वाला है, ढांढस देने वाला है बच्चों। ठीक है, ध्यान देखिए बच्चों, जब भी एग्जाम में आपको ऐसे कभी दिया जाए रिमेन क्लोज, तो समझिएगा गलत है बच्चों। रिमेन के साथ क्लोज नहीं है, ADJECTIVE आएगा क्या? क्लोज्ड आएगा। ठीक है, रिमेन क्लोज्ड होता है। और जो डिसाइडेड है ना, ये क्या है आपका? एक VERB है, यहां पे एक्शन VERB के रूप में है, इसलिए इसके पहले वाइजली लिया गया, मीन्स एडवर्ब ऑफ मैनर के रूप में। कैसे निर्णय लिया उन्होंने? वाइजली, बुद्धिमानी पूर्वक निर्णय लिया। As among the top 5 virus affected nations, जैसे आपने देखा बच्चों ना, टॉप 5 वायरस अफेक्टेड नेशंस हैं, तो एग्जाम में एमंग के बजाय हो सकता है क्या लिख दिया गया होता आपको, बिटवीन, तो गलत होगा ना। क्यों? क्योंकि यहां पर 5 हैं, 5, तो एमंग कैसे, अरे बिटवीन कैसे हो जाएगा। तो as among the top 5 virus affected nations, यानी जो सबसे अधिक वायरस अफेक्टेड नेशंस हैं 5, यानी 5 सबसे अधिक वायरस अफेक्टेड नेशंस में से भारत जो है उस रूप में India can not afford to create conditions, यानी भारत सहन नहीं कर सकता, अफोर्ड नहीं कर सकता है कि वो ऐसी कंडीशंस का निर्माण करे दैट जो कंडीशन, यहां ये PRONOUN के रूप में है, जो condition lead to मास ट्रांसमिशन, जो कंडीशन किस तरफ लेके जाए, मास ट्रांसमिशन कि इंफेक्शन जो है वो एक समूह से दूसरे समूह में क्या होता जाए, फैलता जाए। भारत ऐसी स्थिति को कैन नॉट अफोर्ड, ऐसी स्थिति को क्रिएट नहीं कर सकता है बच्चों। कौन सा भारत? वो भारत जो सबसे अधिक वायरस इन्फेक्टेड 5 देशों में से एक है। द प्रायोरिटी यानी प्रायोरिटी जो प्राथमिकता है टुडे आज is to refloat a crippled economy safely. आज प्राथमिकता किससे इसके बच्चों कि रिफ्लोट किया जाए, फिर से शुरू किया जाए अ क्रिपल्ड इकोनॉमी सेफली, कि जो हमारी कमजोर अशक्त यानी एक तरह से गिरती हुई अर्थव्यवस्था है इसको फिर से रिफ्लोट किया जाए, फिर से शुरू किया जाए। इस चीज की आज क्या है, आवश्यकता है। वाइल जबकि पोस्टपोनिंग ऑल ऑप्शनल एक्टिविटीज, जबकि हम स्थगित कर दें, रोक दें ऑल ऑप्शनल एक्टिविटीज, सभी वैकल्पिक क्रियाविधियों को, कार्यविधियों को, क्रियाओं को टू अ टाइम, कब तक, एक ऐसे समय तक, व्हेन जब there is better disease control, जब इस बीमारी पर जो नियंत्रण है वो बेहतर हो जाए, and prevention and treatment courses, और रोकथाम के और इलाज के जो तरीके हैं, तौर तरीके हैं, आर अवेलेबल, वो क्या हो जाए, उपलब्ध हो जाए, तब तक हम ऑप्शनल एक्टिविटीज को क्या कर दें, पोस्टपोन कर दें। इस समय हमको क्या करना चाहिए, सुरक्षित तौर पर, सेफली, सुरक्षित तौर पे इस क्रिपल्ड इकोनॉमी को, मींस इस कमजोर हो चुकी अर्थव्यवस्था को हमें रिफ्लोट करना चाहिए, फिर से शुरू करना चाहिए। यही हमारी क्या होनी चाहिए आज की प्रायोरिटी होनी चाहिए, मींस प्राथमिकता होनी चाहिए। द कंपल्सन, याद है बच्चों, compulsory, compulsion, compulse, the compulsion to unlock, unlock यानी लॉकडाउन हटा देना, नहीं लॉकडाउन हटाने की जो मजबूरी थी, व्हेन जब इन्फेक्शंस हैव नॉट पीक्ड, यानी जब ये इन्फेक्शंस हैज नॉट पीक्ड, क्या नहीं हुए हो, बहुत अधिक ना हो गए हो, यानी जब इन्फेक्शन संक्रमण बहुत ज्यादा ना हो गए हो, तो जो हमारी लॉकडाउन हटाने की मजबूरी थी, हैज ऑलरेडी प्लेस्ड द वनस, उस मजबूरी ने, उस कंपल्सन ने हैज ऑलरेडी प्लेस्ड द वनस, याद है वनस, जिम्मेदारी, दायित्व, उस कंपल्सन ने, उस मजबूरी ने कहीं न कहीं एक दायित्व दे दिया है, जिम्मेदारी दे दी है ऑफ रिमेनिंग सेफ, क्या रहने की, कि हम आप सुरक्षित रहें, ऑन पीपल यानी लोग, यानी अनलॉक को हटाने की जो, सॉरी लॉकडाउन को हटाने की जो मजबूरी थी, उस मजबूरी ने कहीं न कहीं लोगों को यह जिम्मेदारी दी है कि वो रिमेनिंग सेफ क्या रहें, सुरक्षित रहें। कौन लोग? लोग।
A significant section of whom, और इन्हीं लोगों में से अ सिग्निफिकेंट सेक्शन यानी एक जो बड़ा वर्ग है ऑफ होम इनमें से, यानी इनमें से एक जो बड़ा वर्ग है हैव हेल्थ वल्नरेबिलिटीज, कहीं न कहीं स्वास्थ्य के रूप में उसके अंदर वल्नरेबिलिटी है। मीन्स क्या है वल्नरेबिलिटी, यानी कहीं न कहीं वो आसानी से शिकार हो सकते हैं सच एज डायबिटीज। और कौन सी वल्नरेबिलिटी उनके अंदर है? मधुमेह यानी डायबिटीज का। नहीं, चूंकि उनके अंदर डायबिटीज है इसलिए वो कोरोना वायरस के लिए आसानी से क्या हो सकते हैं, शिकार हो सकते हैं। उनका स्वास्थ्य ऐसा है। किनका? A significant section of whom, यानी उन लोगों में से एक बड़ा वर्ग ऐसा है जो वल्नरेबल है डायबिटीज के प्रति। ठीक है, going by ICMR linked studies, ICMR बच्चों याद है, Indian Council of Medical Research. ठीक है, लिंक्ड जुड़ा हुआ, स्टडीज अध्ययन, गो बाई अध्ययन करना, देखना, जांचना। Going by ICMR linked studies यानी जब हम आईसीएमआर से जुड़े स्टडीज का अध्ययन करते हैं, उसे देखते हैं, तो द डिजीज बर्डन, ये जो रोग का, बीमारी का भार है फॉर डायबिटीज, किनके लिए? उनके लिए जो डायबिटीज से पीड़ित हैं, अलोन हैज ग्रोन 80% सिंस 99, यानी 1990 से, देखिए प्रेजेंट परफेक्ट टेंस था ना, इसलिए यहां सिंस 1990 है, यानी सिंस 1990 से करीब 80% क्या हो चुका है, बढ़ चुका है, ग्रो कर चुका है। किस चीज का बर्डन? ये डायबिटीज का बर्डन। हाईलाइटिंग, जो इस चीज को हाईलाइट कर रहा है कि the enormous risk of virus exposure, कि ऐसे लोग वायरस के लिए बहुत ज्यादा क्या है, वायरस इनॉर्मस रिस्क यानी बहुत अधिक खतरा है, यानी वायरस एक्सपोजर के लिए, यानी वायरस में बिल्कुल ये ओपन है, खुले हुए हैं और इन पर बहुत अधिक खतरा है। किन पर? जो लोग डायबिटीज के क्या हैं, पेशेंट हैं, जो वायरस एक्सपोजर अर्थात वायरस के लिए बिल्कुल ओपन है, आसानी से वायरस इनको क्या बना सकता है, अपना शिकार बना सकता है। Millions of such citizens now, millions of, millions of के बाद हमेशा देखिए प्लूरल NOUN, और जब भी ऑफ स्ट्रक्चर में हो तो चाहे मिलियन हो, डजन हो, पेयर हो, या हंड्रेड हो, थाउजेंड हो, मिलियन हो, बिलियन हो, ट्रिलियन हो, इनमें हमेशा क्या जोड़ते हैं, एस। कब? जब इनको ऑफ स्ट्रक्चर में यूज करते हैं। अगर इनके पहले आपने कोई न्यूमरल लिया है तो इनमें एस वगैरह न जोड़ें।
मिलियंस ऑफ सच सिटीजन्स, यानी लाखों ऐसे नागरिक जो अब हैं फेस, वो सामना कर रहे हैं एग्रीवेटेड कम्युनिटी ट्रांसमिशन, यानी बढ़े हुए कम्युनिटी ट्रांसमिशन का, यानी बहुत अधिक बढ़ चुके कम्युनिटी ट्रांसमिशन का मिलियंस ऑफ सच सिटीजन्स, लाखों ऐसे नागरिक क्या कर रहे हैं, सामना कर रहे हैं। कैसे नागरिक? जो वायरस एक्सपोजर के लिए एनॉर्मस रिस्क के अंतर्गत आते हैं, अर्थात जिनको बहुत अधिक क्या हो सकता है, खतरा हो सकता है। किनको? जो लोग डायबिटीज के क्या हैं, पेशेंट हैं, रोगी हैं। आफ्टर परसुइंग अ लॉकडाउन स्ट्रेटजी, यानी जब आपने लॉकडाउन की रणनीति, स्ट्रेटजी याद है ना, जब आपने लॉकडाउन की प्लानिंग की थी, लॉकडाउन की रणनीति अपनाई थी, यानी आफ्टर परसुइंग अपनाने के बाद, यानी लॉकडाउन की रणनीति अपनाने के बाद दैट कौन सी strategy, that had low impact on the infection curve, यानी जो संक्रमण का कर्व था, वक्र था, उस पर उसका जो प्रभाव था लॉकडाउन स्ट्रेटजी का, लो इंपैक्ट क्या था, बहुत कम प्रभाव था। ऐसे लॉकडाउन स्ट्रेटजी को अपनाने के बाद, फिर से देख लें बच्चों ये, यानी आपने क्या किया, लॉकडाउन स्ट्रेटजी को अपनाया, ऐसे स्ट्रेटजी को अपनाने के बाद वो strategy that had low impact, जिसका कम प्रभाव था ऑन द इन्फेक्शन कर्व, किस पर, इन्फेक्शन कर्व पर, बट लेकिन मेनी नेगेटिव आउटकम्स, लेकिन उसके कई सारे क्या निकले लॉकडाउन के नेगेटिव आउटकम्स, यानी नकारात्मक परिणाम निकले। आउटकम्स मींस परिणाम, नेगेटिव आउटकम्स, नेगेटिव परिणाम निकले। तो ऐसे लॉकडाउन स्ट्रेटजी को अपनाने के बाद, अब देखिए यहां पे SUBJECT है इंडिया नीड्स, भारत को जरूरत है टू ड्रा अप, एक खाका बनाने का, एक योजना तैयार करने की, एक प्रारूप बनाने का, इट्स अनलॉक प्रायोरिटीज, कि अब इस अनलॉक में, अनलॉक के दौर में उसकी प्राथमिकताएं क्या हैं, ऐसा खाका केयरफुली, सावधानी पूर्वक बनाने की भारत को क्या है, जरूरत है। इट मस्ट शो, इट किसके लिए है, इंडिया के लिए। It must show the political will, political will means क्या होती है, राजनीतिक इच्छा शक्ति। नहीं, भारत को कहीं कहीं राजनीतिक इच्छा शक्ति दिखाने की आवश्यकता है टू एनफोर्स नॉर्म्स, एनफोर्स याद है लागू करना, और नॉर्म्स मानदंड, कोई जो तौर तरीके होते हैं, मानदंड होता है, वो आदर्श होता है, वो नॉर्म्स होते हैं। किस, किसी समाज में जो नॉर्म्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, यानी जो उनके मापदंड होते हैं।
तो इट मस्ट, भारत को जरूर दिखाना चाहिए द पॉलिटिकल विल, वो राजनीतिक इच्छा शक्ति, to enforce norms on public behaviour, यानी लोगों के बिहेवियर पर, लोगों के व्यवहार पर उसे कहीं के मापदंड लागू करना चाहिए। किसे? भारत को। क्या करके? राजनीतिक इच्छा शक्ति का प्रदर्शन करके। कैसा राजनीतिक बिहेवियर, अरे कैसा पब्लिक बिहेवियर बच्चों? सच है, जैसे कि मास्क वेयरिंग, कि वो मास्क पहने, एंड फिजिकल डिस्टेंसिंग, और क्या करें, एक दूसरे से दूरी बना करके रहें। येट, फिर भी, the scenes from many cities coming out of lockdown, यानी अब लॉकडाउन तो हट, हट चुका है ना, तो इसके बाद जो दृश्य बहुत सारे शहरों से कमिंग आउट आ रहा है, यानी लॉकडाउन के बाद बहुत सारे शहरों से जो दृश्य आ रहा है, इंक्लूडिंग हार्ड हिट वंस, किनको शामिल करके? हार्ड हिट वंस, ऐसे शहरों से जो शहर हार्ड हिट हैं, यानी जो इस बीमारी से बहुत अधिक मार खाए हैं अर्थात त्रस्त हैं, सच एज मुंबई, जैसे कि मुंबई। तो लॉकडाउन से ऐसे शहरों से जो सीन, जो दृश्य कमिंग आउट बाहर निकल के आ रहा है, किसको लेकर के? मुंबई को लेकर के, शो, वो सीन्स ये शो करते हैं, ये दिखाते हैं कि एंक्सस क्राउडिंग, कि बहुत चिंताजनक भीड़ भाड़ हो रही है इन मेनी सिचुएशंस, कई सारी परिस्थितियों में, सिचुएशंस में, इंक्लूडिंग ऑन पब्लिक ट्रांसपोर्ट, किसको शामिल करके? पब्लिक ट्रांसपोर्ट, यानी पब्लिक ट्रांसपोर्ट वगैरह में बहुत अधिक क्या हो रही है? भीड़ हो रही है। नाइट कर्फ्यूज, और रात्रिकालीन जो कर्फ्यूज हैं, आर वीकली इन्फोर्स्ड, उन्हें भी बहुत कमजोरी से एनफोर्स्ड लागू किया जा रहा है, अर्थात कर्फ्यू को भी पूरी क्षमता के साथ लागू नहीं किया जा रहा है। दिस इज वरीइंग, और ये कैसा है? वरीइंग, ये चिंताजनक है, चिंतित करने वाला है। क्यों? कंसीडरिंग, क्योंकि इस चीज पर अगर हम विचार करें कि द लिमिटेड मेडिकल कैपेसिटी, कि हमारे पास बहुत सीमित मेडिकल क्षमता है, that exist to care for a large number, जो क्षमता हमारे पास विद्यमान है टू केयर, ध्यान रखने के लिए, फॉर अ लार्ज नंबर, बड़ी संख्या में लोगों के लिए, हु माइट सफर, जो लोग क्या कर सकते हैं, कष्ट सह सकते हैं, द वर्स्ट इफेक्ट्स इसका सबसे खराब प्रभावों का ऑफ कोविड नाइनटीन, कोविड नाइनटीन के, यानी कोविड नाइनटीन के सबसे खराब परिणामों को सफर करने के लिए जो बहुत बड़ी संख्या निकल के आएगी, उस संख्या के लिए हमारे पास क्या है, लिमिटेड मेडिकल कैपेसिटी, अर्थात पूरी क्षमता की मेडिकल कैपेसिटी नहीं हमारे पास, और ये चीज वरीइंग, चिंता, चिंतित करने वाली है। गेटिंग अनलॉकिंग रॉन्ग, यानी अगर आपने जो अनलॉक है इस समय चल रहा है, अगर आपने इसको गलत साबित किया तो कुड मीन, इसका मतलब क्या होगा, एन एक्सप्लोजन ऑफ केसेस, यानी बहुत बड़ी संख्या में मामले विस्फोट की तरह बाहर आएँगे, विच जिस चीज का W H O has warned, W H O ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी क्या दी है, चेतावनी दी है, रिमेन्स, और वो अनलॉकिंग अगर आपने ऐसा किया, यानी अगर आपने अनलॉकिंग को गलत साबित किया तो remains a possibility in India, जिस चीज की भारत में कहीं कहीं संभावना है, पाकिस्तान में कहीं कहीं संभावना है, बांग्लादेश में कहीं कहीं संभावना है, क्या कि आप अनलॉकिंग को गलत साबित कर रहे हैं और यहां पर बहुत बड़ी संख्या में केसेस विस्फोट की तरह नहीं, बहुत बड़ी संख्या में सामने आएंगे। National policy should not put the cart before the horse, horse याद है ना, put the cart before the horse, उल्टा कार्य करना, यानी जो हमारी राष्ट्रीय नीति है उसे उल्टा कार्य नहीं करना चाहिए। कैसे? बाय प्रायोरिटाइजिंग, यहां प्रायोरिटाइजिंग VERB में आईएनजी है बच्चों, ठीक है, बाय प्रायोरिटाइजिंग एक्टिविटीज, यानी सरकार की जो नेशनल पॉलिसी है वो उल्टा कार्य न करे। कैसे? बाय प्रायोरिटाइजिंग एक्टिविटीज, ऐसे कार्यों को प्राथमिकता देकर के, such as worship at public places, जैसे कि आप पब्लिक प्लेसेस पे क्या करें, पूजा करें, प्रार्थना करें। यानी सरकार को इस चीज को प्राथमिकता नहीं देनी चाहिए ऐसे एक्टिविटीज को जिसमें यह हो कि पब्लिक प्लेसेस पर लोग क्या करें, पूजा प्रार्थना करें। ऑल अवेलेबल रिसोर्सेज, सभी जो उपलब्ध संसाधन हैं, मस्ट बी डिवोटेड, उन सारे संसाधनों को लगा देना चाहिए, समर्पित कर देना चाहिए towards productive and essential work. किसके तरफ, किसके लिए? प्रोडक्टिव, उत्पादन संबंधी, एंड इसेंशियल वर्क, और जो जरूरी कार्य हैं उसमें आपको सभी संसाधन लगा देने चाहिए, न कि सार्वजनिक स्थानों पर क्या लोग करें, पूजा प्रार्थना करें। ये आपकी प्रायोरिटाइजिंग एक्टिविटीज नहीं होनी चाहिए। द सेंटर, यानी जो केंद्र सरकार है, हैज टू, हैज टू मतलब पड़ता है, ना है, हैज टू आल्सो एक्सप्लेन, यानी केंद्र सरकार को यह भी स्पष्ट करना है, क्या यह भी बताना है कि व्हाट इट इज डूइंग, कि यह क्या कर रही है, टू असेस, आकलन करने के लिए, मूल्यांकन करने के लिए, द प्रीवेलेंस ऑफ इंफेक्शन, यानी संक्रमण के फैलाव को, यानी जो संक्रमण हर जगह प्रिवेलेंट है, व्याप्त है, उसके असेस करने के लिए, उसका मूल्यांकन करने के लिए सरकार कर क्या रही है, सरकार को, केंद्र सरकार को इसे भी क्या करना है, स्पष्ट करना है। एट द कम्युनिटी लेवल, किस लेवल पे उसे असेस करना है, कम्युनिटी, सामुदायिक स्तर पे, एट अ सूटेबल स्केल, और कैसे असेस करना है, एक उपयुक्त पैमाने के साथ, विच इज क्रूशियल, जो बहुत महत्वपूर्ण है, टू आइडेंटिफाई फोकस एरियाज, कि हमें किन एरियाज को फोकस करना है, उनकी पहचान करनी है, एंड डिसाइड और ये तय करना है द कोर्स कि कौन सा रास्ता होगा ऑफ फर्दर अनलॉक फेजेस, जो आगे हमारे अनलॉक के चरण आएँगे, फेजेस आएँगे आगे, उनमें हम कौन सा रास्ता अपनाएँगे, ये हमें क्या करना होगा, तय करना होगा। ओके बच्चों, आशा है आपने बेहतर समझा होगा। धीरे धीरे आज मैंने थोड़ा सा पढ़ाया और वर्ड्स पे फोकस करें, स्ट्रक्चर थोड़ा बहुत समझते जाएँ, धीरे धीरे बच्चों आपके लिए आसान होगा। ठीक है, ये वर्ड्स हैं, यहां जरूर मेहनत करें बच्चों। प्रायोरिटीज एक NOUN के रूप में प्राथमिकताएं, एपिडेमियोलॉजिस्ट यानी जो महामारी विद होता है उसका जानकार होता है कि किसी बीमारी को कैसे कंट्रोल करना है, I S T NOUN है। एम्पलीफाई VERB के रूप में I F Y है। एम्पलीफाई मीन्स क्या होता है, जनरली ये साउंड वगैरह के लिए हम यूज करते हैं, लेकिन किसी कंडीशन को क्या कर देना, बढ़ा देना, एम्पलीफाई कर देना, उसे और इंटेंसिफाई कर देना। हार्टेनिंग साहस बढ़ाने वाला, धीरज बढ़ाने वाला, मीन्स एनकरेज करने वाला, ये क्या है यहाँ पे आपके एक तरह से VERB के रूप में भी है और एक प्रेजेंट पार्टिसिपल के रूप में भी है। कंपल्सन S I O N noun के रूप में है। कंपल्सन मीन्स क्या होता है, बाध्यता, मजबूरी, आपकी जो नेसेसिटी है, या कहते हैं ना वो ये चीज ऑब्लिगेटरी है, मजबूरी है। पेंडेमिक याद है यहाँ पे NOUN के रूप में है, पेंडेमिक मीन्स महामारी हो जाएगा। रिस्पोंडेंट यानी वो लोग जो थे, यानी अगर लोगों के अर्थ में लें तो यहां NOUN के रूप में है, यानी उत्तर देने वाले। Sober down to become more serious यानी और अधिक गंभीर होना, वैसे सोबर अप होता है बट सोबर डाउन यूज किया गया है। रिमेन क्लोज्ड बंद रहना, याद कर लीजिएगा रिमेन के बाद क्लोज्ड होता है, यह आपका फ्रेज है, रिमेन VERB है, क्लोज्ड यहां ADJECTIVE है। पीक NOUN के रूप में है यहां पे, पीक मीन्स शिखर, चोटी, pinnacle. Open up phrasal verb है, खोल देना, ओपन कर देना। कंसीडर VERB है यहां पे, विचार करना। कीन ADJECTIVE यहां पे है, उत्सुक, ईगर, क्यूरियस, एलाक्विडस। ये यहां डी रहेगा बच्चों, अफोर्ड रहेगा। अफोर्ड जैसे किसी चीज को बियर करना, जैसे हम कहें हम हाई एजुकेशन को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, यानी हाई एजुकेशन को हम अफोर्ड नहीं कर सकते, बियर नहीं कर सकते हैं। ये आपका VERB के रूप में यहां पे है। वनश एक NOUN है, जिम्मेदारी, दायित्व। एक्सपोजर, एक्सपोज हो जाना, जब आप एक्सपोजर में होते हैं इस तरह कोई भी चीज आप पे हमला कर सकती है, NOUN रूप में है S U R E. Draw up phrasal verb है, अर्थात एक प्रारूप बना लेना, खाका बना लेना।
हार्ड हिट ADJECTIVE के रूप में है, जो चीज बहुत ज्यादा त्रस्त हो, अर्थात जो चीज सबसे अधिक संक्रमित हो, सबसे अधिक शिकार हो, जिस पर सबसे ज्यादा वार किया गया हो, वो हार्ड हिट होता है। असेस VERB के रूप में है, आकलन करना, मूल्यांकन करना, इसी से असेसमेंट बना है NOUN के रूप में। फेजेस लेवल होता है, चरण आपका। रिस्क VERB के रूप में खतरा मोल लेना और NOUN के रूप में खतरा। कॉशन NOUN है, चेतावनी, सावधानी के रूप में भी हो सकता है। इक्विपमेंट NOUN है, मेंट, कोई इक्विपमेंट मींस आपका इंस्ट्रूमेंट, औजार, उपकरण कह सकते हैं बच्चों आप। रिफ्लोट VERB यहां पे, रिफ्लोट मींस फिर से शुरू करना, फिर से सतह पर ले आना। वल्नरेबिलिटी आईटीवाई NOUN है, मींस भेद्यता, शिकार होने की, जिसके अंदर वो हो, ग्राह्यता हो, वो उसके अंदर वल्नरेबिलिटी है और ADJECTIVE के रूप में वो वल्नरेबल है। एग्रीवेटेड, जो चीज बहुत अधिक खराब हो चुकी हो, बढ़ चुकी हो। पॉलिटिकल विल ये NOUN है, यानी ADJECTIVE प्लस NOUN, यानी राजनीतिक इच्छा शक्ति। Put the cart before the horse, उल्टा कार्य करना, रिवर्स ऑर्डर में कार्य करना। प्रिवलेंस NOUN है आपका, कोई चीज जो व्याप्त हो, प्रचलित हो। वर्शिप NOUN है, पूजा, और वर्शिप पूजा करना भी होता है। कम्युनिटी आईटीवाई NOUN है, मीन्स समुदाय। मास NOUN है, समूह पूरा। कन्फाइंड स्पेस, कन्फाइंड ADJECTIVE है, स्पेस NOUN है, मीन्स सीमित स्थान, या बिल्कुल कहते हैं ना कन्फाइंड, क्या उसे कहते हैं आप, जहां पे जगह हो, कंजेस्टेड, तो कंजेस्टेड स्पेस के रूप में है। क्रिपल्ड यहां ADJECTIVE के रूप में है, मीन्स कमजोर, अशक्त। डायबिटीज रोग है, NOUN, मधुमेह कहते हैं। परसुइंग यानी एक तरह से फॉलो करना, ये जिरन भी हो सकता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल भी हो सकता है, पालन कर, अरे अपनाना, पीछा करना, अनुसरण करना। इन्फोर्स VERB के रूप में है, इन्फोर्स लागू करना, इसी में मेंट जोड़ देंगे, आपका NOUN हो जाएगा। रिसोर्सेस NOUN है, संसाधन जो आपके पास होते हैं। क्रूशियल ADJECTIVE है, जो महत्वपूर्ण हो, बहुत जटिल हो या इंपॉर्टेंट हो, वो क्रूशियल हो। जैसे यह उसके लिए एक क्रूशियल मोमेंट है, बहुत महत्वपूर्ण समय है। प्रोडक्टिव ADJECTIVE है, उत्पादन संबंधी, उत्पादन संबंधी या जो चीज अच्छा हो, सही हो, वो प्रोडक्टिव है, जिससे आपको कुछ हासिल होता हो। ट्रांसमिशन NOUN है, संक्रमण यानी एक अवस्था से दूसरी अवस्था में जाना। गैदरिंग्स NOUN है, भीड़, जमघट। प्रिवेंशन NOUN है, टीआईओएन मीन्स रोकथाम, नियंत्रण। पोस्टपोन VERB है, स्थगित कर देना, कुछ समय के लिए टाल देना।
एनॉर्मस विशाल ADJECTIVE के रूप में, ह्यूज बहुत बड़ा, मैसिव। आउटकम्स NOUN है, परिणाम, रिजल्ट्स। नॉर्म्स NOUN है, मानदंड, कोई नमूना, कोई आदर्श। डिवोटेड ADJECTIVE के रूप में भी हो सकता है, VERB के रूप में भी हो सकता है। समर्पित, जिसने अपने आप को समर्पित कर दिया हो, डेडिकेट कर दिया हो। कोर्स कई हो सकता है, कोर्स एक रास्ता भी होता है, कोर्स एक पाठ्यक्रम भी हो सकता है, कोर्स एक समय भी होता है। और इसेंशियल ADJECTIVE है, मीन्स आवश्यक, जरूरी। इस सेशन कैसा लगा बच्चों जरूर बताइएगा। जिन बच्चों ने सब्सक्राइब न किया हो सब्सक्राइब कर लिया करें और अपने लाइक कमेंट्स जरूर दिया करें बच्चों, ताकि मुझे भी इंकरेजमेंट मिलता रहे, मुझे कहीं कहीं बूस्ट एक मिलता रहे कि हाँ बच्चे मुझे सपोर्ट करते हैं बच्चों। ठीक है, फिर मिलते हैं आज शाम को ही 5 बजे के आसपास, जिसमें मैं जो पीछे सेक्शन मैंने दिखाया था वो सारे सेक्शंस मैं एमबी पब्लिकेशन के कराऊंगा। जो भी बच्चे जानते हैं, जिन्हें कंपटीशन की तैयारी करनी हो, वो जरूर इसे करेंगे, तैयार करेंगे। और ये रोज रहेगा बच्चों, ठीक है। जो बच्चे पढ़ना चाहते हो उन्हीं के लिए बच्चों, जो, जो नहीं पढ़ना चाहते, जिनको लगता नहीं जरूरी, उनकी अपनी बात है। बट जो बच्चे तैयारी करना चाहते हो, EXAMS में सफल होना चाहते हो, वो बच्चे ये सेगमेंट मेरा जरूर ज्वाइन करेंगे, ठीक है। फिर मिलते हैं शाम को 5 बजे के आसपास, जैसी मेरी व्यवस्था रहेगी उसी के आसपास मैं इसे अपलोड कर दूंगा और आप देख लीजिए, ठीक है। हैव अ नाइस डे, हमेशा खुश रहें आप। Thank you.